हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे ओटागो वोल्ट्स और सीटीबी यानी कैंटरबरी के बीच में जो सुपर स्मैश का मुकाबला खेला जाएगा, किस तरीके से आज आप अपनी टीम बना सकते हो, क्या इनका स्क्वाड अनाउंस हुआ है, कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं रहेंगे, सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं जो बहुत मदद देगी आपकी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम बनाने में। तो आइए शुरू करते हैं। ये जो मुकाबला है मोलिनिक्स पार्क अलेक्जेंड्रा के ग्राउंड पे खेला जाएगा। साढ़े आठ बजे ये मुकाबला स्टार्ट होगा। अलेक्जेंड्रा के ग्राउंड पे डोमेस्टिकली नौ मुकाबले खेले गए, 164 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है। अगर आप देखोगे ना तो इस टूर्नामेंट में दो दो मुकाबले खेले गए। अभी हम यहाँ पे आते हैं, पहले ये देखो एक का एवरेज स्कोर है। इसके अलावा जो रिसेंट फोर मैचेज इस टूर्नामेंट से पहले खेले गए थे वो देखो, एक सौ पिचासी, दो सौ उन्नीस और एक सौ नब्बे, एक वन सेवेंटी नाइन और ये चेंज हो गया था वन एटी फाइव। ठीक है, यहाँ पर आओ तो सोलह विकेट स्पिनर, छत्तीस विकेट पेसर, यानी यहाँ पे आपको देखने मिल रहा होगा slight advantage for batters and pacers. ठीक है, यहाँ पे देखो तो ये चीज़ देख के लग रहा है कि बैटर्स और पेसर्स के लिए एक्स्ट्रा एडवांटेज है, जो कि हिस्टोरिक नेचर है इसका। लेकिन इस सीजन क्या हुआ है, इस सीजन थोड़ा डिफरेंट हुआ है। एक तो ये अनएक्सपेक्टेड मैच हो गया था, ठीक है, लेकिन इसको ईजी चेज कर लिया। लेकिन यहाँ पे ऑकलैंड की टीम ने ना वन फिफ्टी वन बनाया, तो इस सीजन अगर आप देखोगे तो रन नहीं बने। यहाँ ओटागो की टीम ने भी ना सेवन विकेट्स खो दिया था तब चेज किया था। तो अभी के लिए क्या है कि ओवरऑल एक न्यूट्रल विकेट मान के चलो, लेकिन पेसर्स ने अच्छा किया स्पेशली इन फर्स्ट इनिंग। तो overall neutral wicket slight advantage for pacers मान सकते हो। यदि कोई बल्लेबाज टिक गया जो अच्छा हिटर है, वो एक चीज़ और भी था कि दोनों ही टीम की ना बल्लेबाजी उतनी मजबूत थी ही नहीं, मतलब क्वालिटी बैटर्स की कमी थी। तो ये रीज़न भी हो सकता है कि ये लोगों ने उतना अच्छा स्कोर नहीं कर पाए हैं। लेकिन अभी के लिए न्यूट्रल विकेट मान के चलो, पेसर्स को एडवांटेज आएगा स्टार्टिंग में, और जो अच्छा हिटर है अगर टेक्निकल या स्ट्रॉन्ग या कह सकते हो क्वालिटी बल्लेबाज है तो वो अच्छा कर सकता है, तो एक अच्छा स्कोर देखने मिल सकता है अगर। लेकिन अभी ना क्वालिटी बल्लेबाजों की थोड़ी कमी है। हाँ, एक टीम है इस टीम में अभी जो मैच हो रहा है कि जिसके पास अच्छे क्वालिटी बैटर्स है तो वो लोग शायद अच्छा स्कोर कर जाए। तो हिस्टोरिक नेचर ये है। अभी के लिए क्या हुआ है वो आपने देखा, और अभी क्या करना है, अगर बैटर स्ट्रांग हुए तो आप मान के चलो कि रन बनते हुए दिख सकते हैं। मैं आगे आपको बता दूंगा, अभी देखते हुए चलना। हेड टू हेड की बात करें तो तीस मैचेस खेले गए, उन्नीस सीटीबी ने और दस बार ओटैगो ने जीता है। फाइव परसेंट चांसेस है रेन के, लेकिन देखो मैच मुझे लगता होता हुआ दिखेगा, भले थोड़ा छोटा हो लेकिन होता हुआ दिखना चाहिए। इसके अलावा ओटैगो की बात करें तो चार में से एक जीते हैं, दो हारे हैं। वहीं कैंटरबरी ने तीन में से एक जीते हैं, एक हारे हैं और एक नो रिजल्ट है। ठीक है, अगर आप देखोगे तो कौन राइट हैंडर है, कौन लेफ्ट हैंडर है, कौन ऑफ ब्रेक स्पिनर है, कौन रिस्ट स्पिनर है, कौन राइट आर्म मीडियम गेंदबाज है, कौन राइट आर्म फास्ट मीडियम गेंदबाज है। इस तरीके से आप हर एक आ, का प्लेयर का ना बैटिंग बॉलिंग टेक्निक देख सकते हो। वहाँ पे देखो तीन लेफ्ट हैंडर है, ए वाइट, एम छू और रदरफोर्ड। यहाँ पे जो ऑफ स्पिनर है मकॉन्की है। इसके अलावा आप ओटैगो की टीम की बात करते हैं, इनकी टीम का बैटर, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो हो सकता है इस पिच पे उतने ज़्यादा रन ना बने, क्योंकि इनकी टीम के पास दो ही तीन क्वालिटी बल्लेबाज है और अगर ये लोग फ्लॉप हो जाते हैं तो इनकी टीम कोलेप्स कर जाती है। लास्ट के कुछ मैचेस में यही हो रहा है, तो ये ध्यान रखना। ये ऊपर से तीन इंपॉर्टेंट है, नीचे से डफी, लेकिन ट्रेविस मुलर ने अच्छा किया हुआ है, लास्ट मैच में तीन विकेट लिया। तो एक दो सिचुएशन बनती है जिसमें से लॉक्रॉस और मुलर कभी कभार अच्छा कर जाते हैं, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी आप इनके रिसेंट परफॉर्मेंस देखते हुए चलो, जैसे फॉक्सक्रॉफ्ट ने इक्यावन बनाए और लास्ट दो मैचेस से ना जे गिब्सन फ्लॉप हो रहे हैं बैटर बैटिंग से, फर्स्ट मैच में तो अच्छा किया था। रदरफोर्ड ने लास्ट मैच में थर्टी टू किया, ठीक है। इनके हाँ ओटैगो की ना अभी स्क्वाड अनाउंस नहीं हुई जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, हो सकता है बाद में हो, तो अगर ज़्यादा बड़े चेंजेस होते तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, अदरवाइज वैसे भी आफ्टर टॉस आप टीम चेंज कर ही सकते हो, तो उतनी दिक्कतें नहीं होनी चाहिए। हेजलडाइन, मूलर और डफी पावर प्ले के गेंदबाज है। डेथ में इनके पास है मूलर और डफी और गिब्सन, ठीक है। गिब्सन वैसे लास्ट मैच में आ गए, बट ये जनरली कभी कभी हो सकता है पूरे चार ओवर भी ना करे। अगर सामने लेफ्ट हैंडर है ना तो फॉक्सक्रॉफ्ट ऑफर कर सकते हैं, ओवर कर सकते हैं। तो इन चारों के अलावा अगर आप देखोगे ना तो जे गिब्सन और फॉक्सक्रॉफ्ट आपस में शेयर करते हैं बॉलिंग, और अगर इनमें से कोई महंगा साबित होगा तो जो ओवर कटेंगे ना वो भी ये दोनों फिर शेयर करेंगे, लेकिन हर बार ये आ, मतलब ये दोनों आपको पूरे चार चार ओवर बहुत कम करते हुए दिखेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। आ, ये इनके बेंच प्लेयर्स हैं और ये प्लेयर वाइज स्टैट्स है। देखो स्क्वाड अनाउंस नहीं है, मैंने आपको हर एक प्लेयर का स्टैट्स दिखाया है, जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया, जैसे रदरफोर्ड, तो आप इजीली समझ जाओगे किसका स्टैट्स अच्छा है किसका नहीं है, किसके कितने का स्ट्राइक रेट है, कितने पचास के, कितने का एवरेज है, कितने रन के, सब देखने मिलेगा इजीली, ठीक है, जिससे आपको समझ में आएगा कि कौन सा प्लेयर अच्छा स्टैट्स रखता है नहीं रखता है। और अभी सिर्फ स्टैट्स पे फोकस करो, जब आगे हम टीम बनाएंगे ना तो एक एक प्लेयर का सिलेक्शन समझेंगे, कौन से प्लेयर का सिलेक्शन कब इंपॉर्टेंट है और कब नहीं है, ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए सिलेक्शन करना कैसे। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो जुड़ जाओ यार, मैं हर बार बोलता हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो आफ्टर टॉस के बाद सारी अपडेट वहीं दी जाती है, बार बार वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं हो पाता है, और इसमें कोई पैसा भी नहीं लिया जाता है आपसे, बिल्कुल फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में जो लिंक है उसी से जुड़ना, तभी जो है आप सही चैनल पे आओगे, अदरवाइज आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। मार्केट में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बेईमानी से पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन आप मत फंसना उनके चक्कर में। बिल्कुल फ्री है, सारी अपडेट यहाँ पे दी जाती है, तो प्लीज़ जुड़ जाना। अब देखो सीटीबी की टीम की बात करते हैं, इनका टीम का स्क्वाड अनाउंस हो चुका है, ऑलमोस्ट ये सारे प्लेयर्स स्क्वाड में है। तो इनकी टीम का अगर हम बात करें तो बॉस, निकॉल्स और मकॉन्की, रिपन, जे फॉक्स और माइकल रे, ये लोग का अच्छा स्टैट्स है, ये लोग इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, एक अपनी टीम के लिए एक तरफा परफॉर्मेंस करने का भी दम रखते हैं, मतलब अगर कोई नहीं चल रहा है तो ये चलने का चांसेस रखते हैं। लेकिन फॉर्म की बात करें तो बॉस का फॉर्म काफ़ी ख़राब है, हेनरी निकोल्स ने कुछ खास किया नहीं है, मकलेवर का डिसेंट परफॉर्मेंस है, मकॉन्की ने लास्ट मैच में सेवेंटी नाइन नाबाद किया, मिचल है ने फर्स्ट मैच में अच्छा किया, रिपन ने अच्छा किया हुआ अभी लास्ट मैच में बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा किया, फॉक्स ने अच्छा किया लास्ट मैच में, मकंजी ने ठीक ठाक किया है, माइकल रे ने भी ठीक ठाक किया, विलियम और रूर्की ने लास्ट मैच में दो विकेट निकाले। तो इनके इनकी टीम मुझे वेल बैलेंस लग रही है। अगर इनकी टीम के पास देखोगे तो क्वालिटी बेटर है, निकॉल्स और मकॉन्की नीचे आओ तो यहाँ पे जेकब्स ने भी फर्स्ट मैच में अच्छा किया था और ये स्क्वाड में है तो ये खेलते हुए दिखेंगे। तो इनकी टीम ना स्कोर कर सकती है अगर फर्स्ट बैटिंग करे तो एक सौ साठ एक सौ सत्तर कर सकती है इनकी टीम, इनमें दम है क्योंकि यहाँ पे विलियम और रूर्की भी रन बना सकते हैं। इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज है विलियम और रूर्की, जे फॉक्स, माइकल रे, डेथ में इनके पास मकेंजी, माइकल रे और जे फॉक्स। लेकिन देखो इनके पास ना एक और डेथ बॉलर है जो कि है विलियम और रुड़की। बट अभी ये तीनों डेथ में आ रहे हैं तो ये मिडल ओवर्स में गेंदबाजी डाल रहे हैं, फिर फिर ये डेथ में नहीं आ रहे हैं अभी, ठीक है। बट इनके भी ये भी डेथ में गेंदबाजी करने के लिए जाने जाते हैं। ये पांच गेंदबाज यूज़ करते हैं जो चार चार ओवर डालते हैं, तो ज़्यादा दिक्कतें होंगी नहीं समझने में, देखते हुए चलना। आ, ये कुछ इनके बेंच प्लेयर्स हैं जिसमें से फ्रेशर सीट और I think Leo Carter squad में, बट ये लोग शायद खेले ना। अब इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। सेम वही फॉर्मेट, जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया है, तो ज़्यादा दिक्कतें होंगी नहीं समझने में। हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चलना। अभी सिर्फ स्टैट्स पे फोकस करो, किसका अच्छा है किसका नहीं है। आगे जब हम टीम बनाएंगे तो समझेंगे कौन से प्लेयर का सिलेक्शन कब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और नहीं है, तो ईजिली हम सिलेक्शन कर पाएंगे। आओ थोड़ा हेड टू हेड रिकॉर्ड देखते हैं, जब दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं तो किसका कैसा रिकॉर्ड है। ओटागो वर्ल्ड्स की तरफ से रदरफोर्ड का 21 का एवरेज है, गिब्सन 171 का एवरेज है, डेल फिलिप्स का 25 का एवरेज है, डीन फॉक्सक्रॉफ्ट का 30 का एवरेज है, तीन मैच की तीन इनिंग में 60 रन बनाए। सीटीबी की तरफ से चैट बॉस का 34 का एवरेज है, निकोल्स 58 का एवरेज है, मैक्लियोर का 44 का एवरेज है, Leo Carter, Tom Latham, D Mitchell, लेकिन ये लोग खेलेंगे नहीं, तो इन लोग का रिकॉर्ड अच्छा है बट खेलेंगे नहीं। बॉलिंग से ओटागो की तरफ से डफी और मुलर, इनका रिकॉर्ड अच्छा है। डफी ने पंद्रह इनिंग में बीस विकेट और मुलर ने तीन इनिंग में चार विकेट। वहीं अगर सीटीबी की तरफ से बात करें तो मैकेंजी दो इनिंग में पाँच, हेनरी सिपले खेल नहीं रहे, जमीनसन खेल नहीं रहे और मैकॉन्की पंद्रह इनिंग में तेरह विकेट, मैट हेनरी खेलेंगे नहीं। जे फॉक्स का दो इनिंग में दो विकेट है। यहाँ पर आओ थोड़ा प्लेयर बैटल देखते हैं कौन किसके सामने स्ट्रगल करता है। रदरफोर्ड मैकॉन्की के सामने तैंतालीस गेंदों में दो बार आउट हुए हैं, लेकिन रन भी इकसठ बनाया है। बाकी ये सब एक एक बार आउट हुए हैं, जिससे कुछ खास कंक्लूजन निकलेगा नहीं। डफी के सामने चैट बॉस चवालीस गेंदों में तीन बार आउट हुए हैं, तिरसठ रन भी बनाए। लियो कार्टर बेकन के सामने दो बार आउट हुए, बट ये अभी खेलेंगे नहीं बेकन। बाकी अब देखते हुए चलना, एक एक बार आउट हुए, कुछ खास कंक्लूजन निकलता नहीं है। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। सेक्शन में ऐसे ज़्यादा कुछ कैलकुलेशन करना नहीं है। मिच है ही एक अच्छी ऑप्शन है, क्योंकि मैक्सू तो वैसे भी टैलेंट वाइज भी और क्वालिटी वाइज भी उतने खास नहीं है। हाँ, विकेट कीपिंग से ज़्यादा पॉइंट दे गए तो अलग बात है। बैटिंग सेक्शन से एक हेनरी निकोल से मुझे थोड़े रिलायबल ऑप्शन लगते हैं। बाकी देखोगे रदरफोर्ड को तो प्योरली हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं। लास्ट मैच में थर्टी टू का स्कोर किया, बट उससे पहले लगातार फ्लॉप। और चैट बॉस की बात करें तो इनका रिकॉर्ड थोड़ा बेटर है इस टीम के अगेंस्ट, लेकिन इनका फॉर्म काफ़ी ख़राब है। लास्ट तीन मैचेस से लगातार सिंगल डिजिट पे एक दो पे ही आउट हुए हैं। जेकब डफी के सामने भी ये थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, हालांकि रन्स भी बनाए हैं बट स्ट्रगल भी करते हैं। रदरफोर्ड भी मकॉन्की के सामने स्ट्रगल करते हैं ऑफ स्पिन के सामने, बट प्रॉब्लम यह है कि उन्होंने रन्स भी बनाए। तो रदरफोर्ड को फिर भी आप ले सकते हो, बट चैट बोज ना थोड़े ज़्यादा ही रिस्की हो जाएंगे। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ये रन्स नहीं बनाएंगे, बना सकते हैं, लेकिन उसके चांसेस थोड़े कम लग रहे हैं। फॉर्म प्लस सामने जेकब डफी भी रहेंगे। तो अभी के लिए मैंने निकॉल्स को लिया है, जिनका फॉर्म कुछ खास नहीं है, बट हाँ टैलेंट वाइज देखोगे तो फार बेटर है इन दोनों से एटलीस्ट। डेल फिलिप्स से डिसेंट ऑप्शन है, लेकिन इनका भी फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। नीचे के मकलेवर, ये भी एक डिसेंट ऑप्शन है, ट्वेंटीज़ में स्कोरिंग करके दे सकते हैं, बट ज़्यादा बड़ी पारी की मैं ज़्यादा उम्मीद करता नहीं, वो बहुत कम देखने मिलता है।
एल जॉनसन काफ़ी नीचे आ रहे हैं, थोड़ा टॉप ऑर्डर में आते हैं, टू डाउन तक भी आते हैं ना, तो ये एक डिसेंट ऑप्शन रहते। और मैथ्यू इतने अच्छे ऑप्शन है नहीं, डी मिचल जी फिलिप्स खेलेंगे नहीं। रिपन मस्ट पिक है, इवन दो कप्तानी मटेरियल भी रहेंगे, क्योंकि देखो चार ओवर पूरी गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी मिडल ऑर्डर में, तो दोनों तरफ से पॉइंट देने के चांसेस रहते हैं, चाहे कोई भी इनिंग हो। फॉक्सक्रॉफ्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, देखो अगर सामने लेफ्ट हैंडर टिके रहते हैं तो गेंदबाजी भी करते हैं और वैसे भी कर सकते हैं, बट लास्ट मैच में नहीं किया है, बट इंपॉर्टेंट तो रहेंगे, बल्लेबाजी से एटलीस्ट मोस्टली रन्स बना के देते हैं। मकॉन्की लास्ट मैच में फॉर्म में है और काफ़ी टैलेंटेड और काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, गेंदबाजी भी कर सकते हैं सामने लेफ्ट हैंडर्स अगर टीके रहे तो। आ, सामने तीन लेफ्ट हैंडर्स भी हैं। जे गिब्सन इंपॉर्टेंट रहेंगे, हालांकि थोड़े हिट और मिस टाइप के ये भी खिलाड़ी हैं, लेकिन फर्स्ट मैच में फिफ्टी का स्कोर किया, उसके बाद इनको डेथ में गेंदबाजी मिल गई सेकंड इनिंग में, सेकंड इनिंग बोल रहा हूँ, लास्ट सेकंड लास्ट मैच में, आ, लास्ट मैच में मिली, सेकंड लास्ट मैच में तो गेंदबाजी ही नहीं मिली थी, ठीक है, क्योंकि मैच नहीं हुआ था बारिश की वजह से, तो लास्ट मैच में गेंदबाजी मिली डेथ में, उससे पहले फर्स्ट मैच में इन्होंने अच्छा खासा स्कोर किया था। तो ओपन कर रहे हैं तो डुअल रोल रहेगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे, गेंदबाजी से ओवर कट सकते हैं। लास्ट मैच में पूरे चार ओवर किए, बट हर बार शायद पूरे चार ओवर ना करे। जे को ये लोग खिला नहीं रहे, खेलते तो काफ़ी टैलेंटेड खिलाड़ी हैं। जे फॉक्स इंपॉर्टेंट गेंदबाज रहेंगे, स्पेशली इन फर्स्ट गेंदबाजी, क्योंकि तब डेथ में आते हैं और वहाँ पर देखो कोई भी विकेट जो बॉलर है, कोई भी बॉलर को विकेट मिलने के अच्छे खासे चांसेस रहते हैं। प्लस ये थोड़ा रन्स भी बना लेते हैं और इनकी बॉलें भी काफ़ी अच्छी रहती है, लाइक लाइन लेंथ काफ़ी अच्छी रहती है, जिसकी वजह से डेथ में रन्स भी उतने ज़्यादा नहीं देते। तो इनका सिलेक्शन कम है, ये मत देखना, बट इनके टैलेंट पे जाओ, वेरी गुड पिक। उसके अलावा नीचे कोई और अच्छे पिक नहीं। हाँ, अगर आप इनको छोड़ना चाहते हो ना तो सेकंड इनिंग में अगर इनकी टीम गेंदबाजी करे सेकंड इनिंग में तो छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से ट्रेविस मुलर मस्सा पिक की कैटेगरी में नहीं है, बट भले लास्ट मैच में अच्छा किया क्योंकि फर्स्ट इनिंग था, और फर्स्ट इनिंग में आप इनको हमेशा लेके जा सकते हो क्योंकि तब ये डेथ में आते हैं। ज़रूरी नहीं है कि फर्स्ट इनिंग में ही अच्छा करेंगे, सेकंड इनिंग में भी करने के चांसेस रखते हैं, but comparison to first inning second inning में थोड़ा कम इफेक्टिव रहते हैं, इसलिए मैं उस समय छोड़ सकता हूँ। लॉकरोस अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करे तो शायद मैं मूलर की जगह लॉकरोस को ही लेके चले जाऊँ। दोनों को लेके जा सकते हो, लास्ट मैच में दोनों ने परफॉर्मेंस किया, बट अभी मेरे पास बेटर ऑप्शन हैं इनसे, इसलिए मैं किसी एक को ही लूँगा। माइकल रे कोई भी इनिंग में लेके जाओ, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, फर्स्ट इनिंग में तो डेथ में भी आते हैं। आ, उसके बाद रूड़की सेकंड इनिंग में लेके जा सकते हो अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करती है तो, क्योंकि जनरली ये मिडल ओवर्स में गेंदबाजी कर रहे हैं। वैसे तो डेथ में भी गेंदबाजी करने का जो है इनके पास एक्सपीरियंस है, बट अभी इन, इनकी टीम के पास प्रॉपर डेथ गेंदबाज हैं, जैसे मैकेंजी हैं, जे फॉक्स हैं, ये लोग डेथ में आ रहे हैं और यहाँ से माइकल रहे हैं। तो अभी के लिए मैंने इनको नहीं लिया, सेकंड इनिंग में इसलिए लेके जा सकते हो। डफी कोई भी इनिंग में इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, एक्सपीरियंस भी अच्छा खासा है। मैकेंजी डिसेंट बॉलर है, लेकिन ये अपनी टीम के लिए डेथ में आ रहे हैं तो फर्स्ट इनिंग में इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी नहीं करेगी तो शायद मैं इनकी जगह रुड़की को लेके जाऊंगा। बाकी नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं, हेजलडाइन एक एवरेज ऑप्शन है, उतना ज़्यादा कुछ खास पिक है नहीं है। के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी मैंने गिब्सन, वाइस कप्तानी रिपन को दी है। देखो गिब्सन ना, क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर्स नहीं है तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं कर रहा हूँ कि इनसे गेंदबाजी का, मैं गिब्सन से ही उम्मीद कर रहा हूँ। और ये ओपन भी कर रहे हैं, अगर रन्स बना गए और जैसे लास्ट मैच में डेथ में एक ओवर लेके आए थे वैसे आ गए तो ये हमारे लिए अच्छे कैप्टनसी मटीरियल रहेंगे। बट अगर यहाँ पे रिपन की टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करती है, बल्लेबाजी करती है, तो आप इनको भी अपनी टीम में कैप्टन बना सकते हो, कुल मिला के रिवर्स कर सकते हो। इसके अलावा डी फॉक्सक्रॉफ्ट और मकॉन्की, ये लोग भी बेस्ट ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के। आ, सामने वाली टीम में थोड़े लेफ्ट हैंडर है तो मकॉन्की कुछ ओवर गेंदबाजी डाल सकते हैं, और सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंडर नहीं है फॉक्सक्रॉफ्ट के ओपोनेंट में, तो हो सकता है थोड़ा कम ओवर की गेंदबाजी डाले। तो अकॉर्डिंगली आप इनको भी अपनी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चूज कर सकते हो। बाकी मेरी टीम में अभी के लिए ये है, आफ्टर टॉस देखेंगे क्या चेंजेस होते हैं और इस टीम में कैसे चेंजेस करना है, कब किस प्लेयर को किस किस किससे रिप्लेस करके आप किस प्लेयर को ले सकते हो, सारी चीज़ें वीडियो में एक्सप्लेन की है। बस आपको आफ्टर टॉस की अपडेट का पता होना चाहिए जो हम टेलीग्राम पे देते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे जाओ, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, फ्री में जुड़ जाओगे, अपडेट मिल गई, वीडियो में पॉइंट समझाए गए हैं, दोनों को मर्ज करो, खुद से अपनी बेहतर टीम बना पाओगे, आपको खुद समझ में आने लगेगा किस प्लेयर को लेना है नहीं लेना है, खुद आप सेंस बना पाओगे। और ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगा लेना मेरे दोस्त। ग्रैंड लीग में कुछ चीज़ें हटके करनी पड़ती है, जैसे कुछ प्लेयर्स है Dale Phillips, Chad Boss, Mackenzie Lacrosse, इन लोगों को एज प्लेयर रोटेट करो। और ये जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन है, इनमें रदरफोर्ड, फॉक्स और निकॉल्स को डालो और एज प्लेयर आप एज कैप्टन वाइस कैप्टन इनको रोटेट करो। तो ये रोटेशन करके ना आप बहुत सारे कॉम्बिनेशन बना सकते हो। मैंने ये आपको एक जस्ट समझाने के लिए कॉम्बिनेशन दिखाया। देखो यहाँ पे ना जीएल कर लेना, मिस्टेकनली ऐसे लोग, ये जस्ट आपको समझाने के लिए, ये रैंक वन नहीं लेके आने वाली है। मैंने जस्ट आपको बताया कि इनका यूज़ करके आप किस तरीके से अलग अलग टाइप के कॉम्बिनेशन बना सकते हो, और यदि आपका लक अच्छा रहा तो आप रैंक भी अच्छा लेके आ सकते हो, क्योंकि इसमें ना लक बहुत मैटर करता है ग्रैंड लीग की टीम में, इसलिए इसकी टीम कोई दे नहीं सकता। इसलिए जस्ट मैं आपको समझा के बता देता हूँ कि इस तरीके से आप कॉम्बिनेशन बना सकते हो। बाकी इस टीम में कुछ भी चेंज होगा मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।